आप देख रहे हैं, हेड्लाइन्स टेली, ह्टी न्यूज कॉंग्रिस के पूर्वर राश्ट्री अध्यक्ष एवं वर्तमान सांसद राहूल गांधी के जन्म दिवस को कॉंग्रिस कारी करताओं द्वारा अत्यंत साथगी के साथ मनाया गया इस आउसर पर इंदोर शहर के सभी 85 वार्डो में शहर कॉंग्रिस कमीटी के अवहन पर कॉंग्रिस नेताओं एवं कारी करताओं के अगवाई में वरक्षार उपन की आईजन संपन हुए विधान सबाक शेतर क्रमांग 4 के वार्ड क्रमांग 84 के द्वार का पर एक शेतर में फोटी कोठी उध्यान में इंदोर शहर कॉंग्रिस कमीटी के अपाध्यक्ष महिंदर शर्मा की अगवाई में 11 फलदार व्रक्षो का रूपन किया गया इस दोरान कॉंग्रिस नेताओं और कारिकरताओं ने राहुल गांधी के दिरगायू होने की प्रातना के साथ ही उनके देश का अगला प्रधान मंत्री बनने की कामना भी इश्वर से की कॉंग्रिस नेता महेंदर शर्मा ने कहा कि व्रक्षो रक्षती रक्षिता के संकल्प के साथ आज लगाए गए सभी व्रक्षो का कॉंग्रिस कारी करता नियमित रूप से ध्यान रखेंगे इस औसर पर मुख्य रूप से कॉंग्रिस वाट 84 के मंडलम अध्यक्ष जीतू शिंदेल अभिजीत बिटू शर्मा राहूल हतूनिया उमेश बगेल रूहित वर्मा नरेश भाई हर्शित वैश्णो सहित बड़ी संख्या में कॉंग्रिस कारी करता उपस्तित थे पार्यवरं दिवस के रूप में मना रहे हैं और लोगों को जोडने का काम कर रहे हैं। अभी दो लाग पेड़ कटने वाल हैं यह आप सभी को मालूम है हम उसी के यह भरपाई करने के लिए आज से हमने अभ्यान शुरू किया है कि राजी राहूल गांदी जी के जनम दिन पर हम यह पारेवरन के रूप में पांच पोड पेड़ हर वाड के अंदर लगा रहे हैं जब इसमें पांच भी लगें ग्यारा भी लगें जैसा जिसका हो पागी हमें एक कारे करता हूं ने एक पेड़ का तो संकल्प लगाएगा यह लगाएगा हम चोरिया सी नंबर वार्ड में खड़े हैं यहां से मेरी पतनी आर्थी महें शर्मा दावेदार है और वो खुद कारी करम हो रहा हो और यह सक्सेज रहेगा आगामी चुनाओं में हम इस पर माध्यम से बड़े जोर शोर से नगर निगम में अपनी परिश्यत भी बनाएंगे अधरनी राहुल गांदी जनतिन के उपलक्षवर हम सारे वीने वाग्णी वाग्णी वाड़ों में मंदला वदस द्वारा सारे वाड़ों में हर यह कारी करता हर एक पोदा लगा रहा है जो नीम का हो पीपल का हो जिस सक्षेन मिलते हुँ उसके उन बहीया की निदे से